जय मां मातंगी मेरे प्रिय साधकों और दर्शकों, आज एक और महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आप सभी के सामने उपस्थित हुआ हूं। आज का जो प्रयोग है वो है पीपल के पेड़ की गुटिका बनाने का। और ये जो पीपल के पेड़ की गुटिका किस तरह बनाई जाती है आप इस वीडियो में सीखेंगे। और ये पीपल के पेड़ की जो गुटिका है ये प्रयोग एक है, लेकिन ये अनेक कार्यों में इसका उपयोग किया जा सकता है। अलग-अलग तरीके से ये आपके जीवन के दुखों को दूर कर सकता है। तो वीडियो जो है आप लोग ध्यान से देखेंगे और ध्यान से सारी जानकारी सुनेंगे और उसी हिसाब से गुटिका आप बनाएंगे। गुटिका किस तरह से बनती है वो आप लोग ध्यान से इस वीडियो में देखें। पीपल के लकड़ी की गुटिका बनाने के लिए आपको जो चीज़ों की आवश्यकता पड़ेगी वो आप देख सकते हैं। इस तरह की एक जो है बड़ी सी सुई लगेंगी जिससे बारदाना सिलाया जाता है, वो वाली सुई। आपको पीपल के लकड़ी का एक ऐसा टुकड़ा लगेगा लगभग एक इंच के आसपास का, ठीक है। और आपको लाल धागा या काला धागा लगेगा, वो मैं आपको बता दूंगा। लाल धागा जो है स्त्री धारण करेंगी और काला धागा पुरुष धारण करेंगे, इस बात का ध्यान रखें। अब आपको क्या करना है, ऐसी एक लकड़ी लाएंगे, दोनों तरफ से अच्छे से घस लेंगे, प्लेन करेंगे, एक इंच का टुकड़ा होगा। अब याद रखिए, इस पीपल की गुटिका को सिद्ध करने का एक अलग मंत्र है, वो भी इस वीडियो में दे दूंगा। लेकिन पीपल के गुटिका को सिद्ध करने से पहले इस गुटिका में आपको छेद करना होगा और छेद करने के बाद ही आप इसे सिद्ध कर सकते हैं, अभिमंत्रित कर सकते हैं। तो ये जो पीपल की लकड़ी है इसे छेद आप कैसे करेंगे, इस तरीके का एक सुई लेना है। लेकिन याद रखिए, इस तरीके का सुई लेंगे और इस सुई को आपको सबसे पहले अभिमंत्रित करना है। सुई को अभिमंत्रित करने का भी एक स्पेशल मंत्र है, वो मैंने इसमें दिया हुआ है। जब इस सुई को आप अभिमंत्रित कर लेंगे, कितने बार अभिमंत्रित करना है सुई को, आपको सुई को जो है 21 बार मंत्र से अभिमंत्रित करना है और ये जो सुई की नोक है इस पे फूंक मारनी है। उसके बाद इसे क्या करना है, आप इसे किसी पकड़ से या पेंचिस से पकड़ लेंगे और इसकी जो नोक है इसको अच्छे से आ, गैस के ऊपर गर्म करेंगे। गैस के ऊपर गर्म करने के बाद एक दूसरे पकड़ से इसको पकड़ के रखेंगे, इस गुटिका को इस तरह से, और इसके ऊपर जो है ये जो गरम सुई है, गरम सुई को इसके ऊपर डालेंगे ऐसे लकड़ी के ऊपर इस तरह। तो ये गरम होते होते लकड़ी जलते जाएंगी और छेद अपने आप बनता जाएगा। ये कम से कम आप चार पांच बार सुई गरम करेंगे और इस लकड़ी के ऊपर अंदर ऐसे प्रेशर करते जाएंगे तो ये आर पार छेद हो जाएगा, ठीक है। सुई गरम करते जाए और उसके ऊपर लकड़ी के ऊपर रखते जाएंगे तो धीरे धीरे आप कुछ देर में देख लेंगे, पाँच छह बार प्रयत्न करने के बाद ऐसा आर पार इसमें छेद बन जाएगा। तो अब आप एक चरण तो पूरा कर चुके होंगे जब आपने इसको अभिमंत्रित सुई अभिमंत्रित सुई से छेद कर लिया, मतलब एक चरण आपने पूरा कर लिया। अब उसके बाद आपको क्या करना है, इसे अभिमंत्रित करना है। इसे अभिमंत्रित करने का एक मंत्र है, लेकिन अभिमंत्रित कैसे करेंगे? सबसे पहले आपको क्या करना है, इस धागे को इस गुटिका के अंदर डाल देना है, ठीक है। अभी आपको बता रहा हूं, इसके अंदर आपने जैसे मान लीजिए ऐसे गुटिका को इस धागे के अंदर डाल दिया, अब ये गुटिका तैयार है। अब इसके ऊपर फिर आपको मंत्र पढ़ना है गुटिका सिद्ध करने का। वो मंत्र आप कितने बार पढ़ेंगे? इसके ऊपर 21 बार पढ़ेंगे, ठीक है। ये तो आप समझ गए, बाकी आगे वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा ये क्या-क्या कार्य आएगा और क्या-क्या आपको फायदे मिलेंगे, कौन से दिन कौन से वार को आपको गुटिका लाना है, ये आप आगे वीडियो में समझेंगे। तो ये जो गुटिका सिद्ध करना है उसके लिए एक ही मंत्र है और इसे छेदने का भी जो मंत्र है वो मैंने दिया है, ठीक है। याद रखिए, कोई भी जड़ी बूटी अगर आप लाते हैं और अगर उसकी गुटिका आप बनाते हैं तो उसे सुई से छेदा जाता है, सुई को गर्म किया जाता है और उसे छेदा जाता है। अगर डायरेक्ट ऐसे छेदोगे या ड्रिल करके अगर आप गुटिका बनाओगे तो उसमें पावर नहीं रहती है, ठीक है। ये जो मैंने सुई का छेदन क्रिया के लिए मंत्र दिया है, ये एक ही मंत्र है, इससे आपको सुई को अभिमंत्रित करेंगे और किसी भी वनस्पति के, किसी भी पेड़ पौधे के लकड़ी का आप गुटिका बनाने में इसको प्रयोग कर सकते हैं छेदन क्रिया के लिए। जितनी गुप्त जानकारी आपको Aghor Marg चैनल पे मिलती है इतनी आपको कहीं नहीं मिलती होगी, क्योंकि हम डीप नॉलेज देते हैं और इतने रहस्यमय वीडियो आप लोगों को मिलते हैं, क्योंकि ऐसी क्रियाओं के बारे में कोई नहीं बताता। ऐसी क्रियाएं लोग गुप्त रखते हैं क्योंकि कोई नहीं चाहता कि कोई परिपूर्ण साधक बने। जब से Aghor Marg चैनल आया है और यूट्यूब पर एक क्रांति आई है, एक आम इंसान भी चाहता है कि हम मंत्र सीखे, प्रयोग करें। पहले इंसान को डर लगता था कि भाई मंत्र प्रयोग करेंगे कुछ कम ज़्यादा हो जाएगा, कुछ उल्टा हो जाएगा, तो लोगों के मन का जो भय है वो Aghor Marg चैनल ने दूर किया है। पहले लोग एक एक मंत्र के लिए दस दस बीस बीस हजार रुपये लेते थे और उसके बाद भी वो मंत्र काम करेगा नहीं करेगा उसकी कोई गारंटी नहीं होती थी। लेकिन हमारे स्वयंसिद्ध बंगाली मंत्र से आपका वो आत्मविश्वास जागा, कॉन्फिडेंस जागा, आपके अंदर का डर दूर भागा और आपके अंदर ये आत्मविश्वास आया कि हम भी साधक बन सकते हैं और ये हमने साबित भी कराया। हमारे पेड ग्रुप में आज जितने साधक जुड़े हैं, हमारे पेड ग्रुप से उन्होंने जितने मंत्र लिए, चाहे यूट्यूब से मंत्र लिए हो, आज उन मंत्रों के बदौलत वो एक साधक की गिनती में है और वो लोगों का कार्य कर रहे हैं और अपना और दूसरों का भला भी कर रहे हैं। कई हमारे साधक हैं, कई हमारे दर्शक हैं जिनका आज घर हमारे इन मंत्रों के बदौलत चलता है। और क्यों चलता है? क्योंकि हमने खुले दिल से सारी जानकारी दी, खुले दिल से उनको हर एक मंत्र के बारे में बताया, मंत्र के किसी शब्द को हमने छुपाया नहीं, मंत्र के साथ कोई छेड़खानी नहीं की, है ना। लेकिन आजकल क्या है, बहुत से ऐसे डुप्लीकेट यूट्यूब चैनल बने हुए हैं, बंगाली मंत्र, स्वयंसिद्ध मंत्र टाइटल यूज करके आप लोगों को बेवकूफ़ बना रहे हैं, उनसे आप लोग सावधान रहें।
तो आगे आपको जानकारी दूंगा वीडियो के बारे में, लेकिन याद रखिए हमारा पेड ग्रुप चालू हो चुका है। जो लोग पेड ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो आप लोग जुड़ सकते हैं। पेड ग्रुप में जुड़ने के लिए आपको इस नंबर पे संपर्क करना है eight four one two double zero six one zero eight और इसमें लिखना है हम पेड ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं, कृपया अकाउंट डिटेल दीजिए, तो आपको अकाउंट डिटेल दिया जाएगा। आप पेमेंट जमा करेंगे, पेमेंट जमा करने के बाद में आपको पेड ग्रुप में ऐड किया जाएगा और एक महीने में आपको पंद्रह मंत्र दिए जाते हैं जो स्वयं सिद्ध मंत्र होते हैं, जिसे आपको सिद्ध नहीं करना है, केवल मंत्र पढ़ के आप प्रयोग कर सकते हैं और आपके कार्य बनेंगे। तो आप जाने आगे वीडियो में पीपल की लकड़ी की गुटिका का क्या लाभ है, किस दिन प्रयोग करने से क्या लाभ होगा, ये आप लोग ध्यान से सुनेंगे। अगर आप असफलताओं से परेशान हैं, आपको नौकरी नहीं लग रही, आप बार-बार परीक्षा में फेल हो जा रहे हैं, या फिर आप व्यापार करते हैं, व्यापार में असफलता मिल रही है, आप कोई कलाकार है, कोई संगीतकार है, आपको अपने क्षेत्र में असफलता मिल रही है, या आप जॉब करते हैं, कोई नौकरी करते हैं, वहाँ पे प्रमोशन नहीं मिल रहा है, तो ऐसे स्थिति में ये आपके काम का है। सोमवार के दिन आप पीपल की लकड़ी लाएंगे तोड़कर, उसकी गुटिका बनाएंगे, सोमवार के ही दिन सिद्ध करेंगे और गले में धारण करेंगे, तो जो आप असफलताओं से परेशान हैं वो आपके जीवन से दूर हो जाएगा। अगर मान लीजिए आपका विवाह नहीं हो रहा है, चाहे आप पुरुष हो या महिला हो, अगर आपका विवाह नहीं हो रहा है, आप इस बात से परेशान हैं, आपकी उम्र बढ़ती चली जा रही है, तो आप क्या करेंगे, मंगलवार के दिन पीपल का लकड़ी लाएंगे, उसकी गुटिका बनाएंगे, उसे सिद्ध करेंगे। अगर आप महिला है तो सिद्ध करके गुटिका को लाल धागे में पिरो कर आपके लेफ्ट बाजू में धारण करेंगे। अगर आप पुरुष हैं तो जो गुटिका है उसे काले धागे में पिरो कर आपको राइट भुजा में धारण करना है। याद रखिए, जो भी प्रयोग कर रहे हैं, अगर लेडीज प्रयोग कर रही है, कोई भी प्रयोग हो, जितने मैं प्रयोग बता रहा हूँ इसमें से कोई भी प्रयोग कर रहे हो, अगर महिला है तो लाल धागा आपको इस्तेमाल करना है, अगर पुरुष है तो काला धागा इस्तेमाल करना है, ये याद रखिए। चाहे फिर वो बच्चा हो तो बच्चा भी अगर मेल है तो उसको काला धागा, फीमेल है तो लाल धागा, ये बात आप लोग ध्यान रखेंगे। तो अब जैसे मान लीजिए आप कमाते हैं पर आपके घर में पैसा नहीं टिक रहा है, तो आपको क्या करना है, शुक्रवार के दिन पीपल की लकड़ी लाना है, पीपल की लकड़ी का गुटिका बनाएंगे और इसे आप गले में धारण करेंगे। तो इससे क्या होगा, जो लक्ष्मी आपके घर में ठहरती नहीं है तो वो दिक्कत दूर हो जाएंगी, आपके घर में धन जो है ठहरेगा, आपकी बचत होने लगेगी, आपकी सेविंग होने लगेंगी, आप प्रगति करने लगेंगे। अगर आप वाहन खरीदना चाहते हैं पर वाहन नहीं खरीद पा रहे, या आपका वाहन से संबंधित बिजनेस है, जैसे ट्रक हो गया, जेसीबी हो गई, कार हो गया, इन सब से संबंधित, वाहन से संबंधित अगर आपका बिजनेस है और उसमें आपको तरक्की नहीं मिल रही है, या फिर आप वाहन खरीदना चाहते हैं पर नहीं खरीद पा रहे किसी कारण से, या आपका लोन नहीं हो पा रहा है वाहन खरीदने के लिए, तो आपको शुक्रवार के ही दिन पीपल के लकड़ी की गुटिका बनाना है। पीपल की लकड़ी शुक्रवार के ही दिन लाएँगे, उसी ही दिन गुटिका बनाएँगे और इसे आप अपने लेफ्ट भुजा में धारण करेंगे। अगर महिला है तो राइट भुजा में धारण करेंगे। आप वाहन खरीदना चाहते हैं या वाहन से संबंधित कोई भी बिजनेस करना चाहते हैं तो ये प्रयोग आप करेंगे। अगर आप कर्ज से परेशान हैं, लाख कोशिश करने के बाद भी आप अपना कर्जा नहीं चुका पा रहे हैं, दिन भी दिन आपके ऊपर कर्जा बढ़ता चला जा रहा है, कर्ज के वजह से ऐसी स्थिति निर्माण हो रही है कि सब छोड़ छाड़ कर भागना पड़े, या कई लोग ऐसे भी हैं जो कर्ज के चलते अपना घर परिवार छोड़कर भटक रहे हैं कहीं दूर जाकर। तो ऐसे सभी लोगों के लिए ये प्रयोग है। इस प्रयोग को करेंगे तो धन आगमन के आपके रास्ते खुलेंगे, नए व्यापार के रास्ते खुलेंगे और आप जो है कर्ज से मुक्ति पाएंगे। इस प्रयोग को करने के लिए आपको क्या करना है, गुरुवार के दिन पीपल की लकड़ी लाएंगे, उसकी गुटिका बनाएंगे और गुरुवार के ही दिन उसे सिद्ध करके गले में धारण करेंगे। फिर आपको दूसरे दिन शुक्रवार को फिर से पीपल की लकड़ी लाना है, उसकी गुटिका बनाना है, उसे सिद्ध करना है और उसे अपने दाएं हाथ के भुजा में धारण करेंगे। अगर महिला है तो अपने बाएं हाथ के भुजा में उसे धारण करेंगे। याद रखिए, महिला है तो वो लाल धागे में पिरोएंगे गुटिका को, अगर पुरुष है तो काले धागे में पिरोएंगे। याद रखिए, इसमें कर्ज उतारने के इसमें दो गुटिका बनानी होती है, एक धन आगमन के रास्ते खोलने के लिए और दूसरी जो गुटिका होती है वो कर्ज जो बढ़ रहा है उसे रोकने के लिए, उससे बाहर निकलने के लिए। तो इस तरह से दो गुटिका इसकी बनती है। अब याद रखिए, अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, बार-बार बीमार गिर जाते हैं, नज़र लगती है, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है, बुधवार के दिन पीपल की लकड़ी लाएंगे, उसकी गुटिका बनाएंगे, सिद्ध करेंगे। अगर लड़का है तो काले धागे में पिरोएंगे, अगर लड़की है तो लाल धागे में पिरोकर उनके गले में धारण करा देंगे। तो आप देखेंगे जो उनकी सेहत खराब रहती थी, बार-बार बीमार पड़ते थे, बुखार आता था, सर्दी खांसी रहती थी, वो सब चीज़ें जो है दूर हो जाएंगी, उनकी सेहत अच्छी हो जाएंगी। और हाँ, ये सूखा रोग भी नष्ट करता है। अगर आपके बच्चे का शरीर नहीं बन रहा है, पतला सा है, तो अगर आप ये लगाएंगे तो बच्चे की सेहत भी बनेगी। तो ये आप प्रयोग कर सकते हैं। पीपल के गुटिका का एक और चमत्कारी प्रयोग है। इस प्रयोग को अगर आप करने लगेंगे तो ये आपको आपके क्षेत्र में जो है नामचीन व्यक्ति बना देगा, मतलब प्रचलित कर देगा, फेमस कर देगा, क्योंकि ये प्रयोग ही ऐसा है। आजकल हर किसी के शरीर में जो है शरीर दर्द रहता ही है और ज़्यादातर आप लोग देखेंगे 40 के ऊपर के जो लोग हैं उनके शरीर में आपको दर्द जो है ये मिलेगा। किसी का घुटना दर्द है, किसी का हाथ दर्द है, किसी की पीठ दर्द है, तो किसी का पूरे शरीर में दर्द रहता है, या वात रोग भी आप कह सकते हैं, वात रोग में भी ये प्रयोग आता है।
या किसी को फूला रोग हो जाता है, हाथ पैर फूल जाते हैं, सूजन चढ़ जाती है, तो उसमें भी ये काम आता है। तो इसके लिए क्या करना होगा, आपको रविवार के दिन आप जितनी गुटिका बनाना चाहते हैं उतने सारे लकड़ी लेके आएंगे पीपल के, और लाने के बाद छोटे छोटे टुकड़े करके उसकी गुटिका बना लेंगे और एक ही साथ सब गुटिका आप सिद्ध कर सकते हैं। एक साथ सौ गुटिका भी आप सिद्ध कर सकते हैं, ठीक है। ये दर्द का प्रयोग है और ये जन कल्याण का प्रयोग है, तो इसको सौ नहीं दो सौ गुटिका भी आप एक साथ सिद्ध कर सकते हैं बनाकर। तो गुटिका आपने बना लिया, सिद्ध कर दिया। याद रखिए, महिला है तो लाल धागे में देना है, पुरुष है तो काले धागे में देना है। तो रविवार के दिन आप अपने यहाँ बुलाएंगे, जो भी व्यक्ति है उसको ये गुटिका पहना देंगे, तो आप देखेंगे उसके शरीर में जो दर्द था वो समाप्त हो जाएगा पूरी तरह से, और वो आपका नाम लेगा और आपका सभी तरफ प्रशंसा करने लगेगा, फलाने व्यक्ति के यहाँ गया, गुटिका दिया, मैं ठीक हो गया। तो ये चमत्कारी प्रयोग है, जरूर करें, आपका नाम बढ़ेगा आपके क्षेत्र में। तो आप ये स्क्रीन पे जो मंत्र देख रहे हैं, ये सुई को अभिमंत्रित करने का मंत्र है, इसे छेदन क्रिया का मंत्र कहते हैं। और अभी जो दूसरा मंत्र आपको स्क्रीन पर दिखाई देगा, यही वो चमत्कारी मंत्र है। इसी मंत्र से आप सब गुटिका को सिद्ध कर सकते हैं। जैसे वार बदलेगा तो इसके प्रयोग बदल जाएंगे, याद रखिए, वार बदला प्रयोग बदल गया, चमत्कार बदल गया। तो इस प्रयोग को आप करिए, आपके क्षेत्र में नाम कमाइए। आशा करता हूँ कि आज तक आपने इतने हमारे प्रयोग किए हैं, नाम कमाए हैं। हमारे कई ऐसे साधक हैं, कई हमारे ऐसे दर्शक हैं, ऐसे दर्शक जिन्होंने आज तक हमसे दीक्षा नहीं ली। हम साधक उनको कहते हैं जो हमसे दीक्षित है, और दर्शक उनको कहते हैं जो अब, अब तक हमसे दीक्षा नहीं ली है, ठीक है। लेकिन ऐसे कई दर्शक हैं जो हमसे दीक्षा नहीं लिए हैं, फिर भी हमारे यूट्यूब के मंत्र का प्रयोग कर रहे हैं और अपना घर चला रहे हैं। कई लोगों ने तो नौकरी छोड़ दी है, सिर्फ ये काम कर रहे हैं और लोगों का भला तो कर ही रहे, लेकिन अपना घर भी चला रहे हैं और अपनी परिस्थिति जो पहले थी उनकी, उससे आज सौ गुना बेहतर हो चुकी है। जो लोग पहले बाइक नहीं थी जिनके पास, आज वो लोग कार से घूम रहे हैं। और हमें खुशी भी होती है कि हमारे इन मंत्र से लोगों का भला भी हो रहा है, और जो लोगों का भला कर रहा है उसका तो अच्छा होना ही चाहिए। तो ये देखकर हमें खुशी हो रही है, जो दूसरों का भला कर रहा है उसका भी अच्छा हो रहा है, तो हमें खुशी हो रही है। हमने हजारों साधक बना दिए हैं, इस बात की हमें खुशी है। जैसे ही आपको Aghor Marg चैनल का नोटिफिकेशन आता है, आप लोग समझ जाते हैं कि आज हमको कुछ नया सीखने मिलेगा, कुछ नई जानकारी मिलेंगी, और हमेशा मिलते आई है आपको, क्योंकि हर बार हमने आपको नई जानकारी दी है, नया नॉलेज आपको दिया है। जितना नॉलेज आपको Aghor Marg चैनल से मिला उतना कहीं नहीं मिला हो, ये आप भी जानते हैं और आप भी मानते हैं इस बात को, क्योंकि हमारे पूज्य गुरु श्री का आशीर्वाद है, उनका दिया हुआ इतना ज्ञान है जो हम आप लोगों में बांट रहे हैं। अब तक जो हमने आपको ज्ञान दिया है ना, वो आप शून्य भी नहीं गिन सकते, हमारे नॉलेज का शून्य भी नहीं है। तो समय समय पे हम आपको जानकारी दे रहे, देते रहेंगे। आप लोग सीखिए, अच्छा कार्य करिए।
और ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को भी लाइक। ये वीडियो मैं आपको कल ही पोस्ट करने वाला था, लेकिन कल मैं थोड़ा बाहर गया था, व्यस्त था, उस वजह से मैं ये वीडियो कल पोस्ट नहीं कर पाया, तो आज पोस्ट कर रहा हूँ। आज दिन भर से मैं सोच रहा था वीडियो पोस्ट करूँगा करूँगा, लेकिन समय नहीं मिला। अभी समय मिला है तो मैंने पोस्ट किया। लेकिन याद रखिए, आप लोग लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, और अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें।